चुनावी मौसम में पीली भीद भी भीग रहा है और छोटे छोटे छीटे शेहरों पे भी गिर रहे हैं वरुन गांधी मैदान में है और चुनाव प्रचार में सक्रिय हैं इसी कड़ी में वरुन गांधी पीसल पर पहुंची है जहां उन्होंने कार्यकरताओं को संबोधित किया इस मौके पर वरुन गांदी ने मौजूदा विधायक रामस्वरन वर्मा की जमकर तारीफ की और लोगों से समर्थन की अपीड की लेकिन इस मौके पर कुछ ऐसे पल भी कैमरे में कायद हुए जिन से संबे हुआ की पार्टी में भीतर खाने सब पूर्ट सही नहीं है दरजल वरुन गांदी यहां आए तो पार्टी के नए कार्याले का उद्धाटन करने और हवन पूजा में उनको शामिल होना था लेकिन फीता काट कर वो चलते बने और पूजा के लिए भगवान पंडित जी दोनों ही इंतजार करते रहे इसके अलावा एक और पहलो देखने को मिला वरुन गांदी जब माइक पर बोल रहे थे तो पत्रकारों में उनका वीडियो बनाना चाहा इस बात पर वरुन गांदी ने नाराजगी भी जाहिर की और पत्रकारों को पीछे हटने को कह दिया वरुन गांदी ने जहां माला पहनने में भी दिल्चस्पी नहीं दिखाई वहीं कारिकरताओं के बीच में भी खोई-खोई से दिखाई दिखाई कभी सेल्फी लेने वालों पर खीज दिखाई तो कभी मोबाइल फोन बजने पर नाराज होते रही वर्म गांधी तो पीसलपुर आकर चले गए लेकिन अब हालात ऐसे हैं कि वेपक्षी दल सबाल उठा रहे है और वेपक्षी दलों की माने तो पीसलपुर के नेताओं से वर्म गांधी खाफा दिख रहे हैं मीडिया हलचल के लिए पिलिभी से आशुतोश मिश्वा की पॉड़ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने